घर से तो हमें प्यार है ही, साथ ही साथ घर के कामों से भी प्यार हो गया है। इसीलिए सुबह उठकर सबसे पहले हम यही सोचते हैं कि आज का काम हम कहाँ से स्टार्ट करें और कहाँ से हम अपनी क्लीनिंग शुरू करें। हे गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope कि बढ़िया होंगे। आज के ब्लॉग की स्टार्टिंग करते हैं मॉर्निंग के टाइम से। तो जी सुबह सुबह का टाइम है, सबसे पहले मैंने वार्म वाटर पिया क्योंकि आपको पता है कि गर्म पानी हमारे बॉडी के लिए कितनी ज़्यादा ज़रूरी है और कितनी ज़्यादा यूज़फुल भी होता है ये हमारे लिए। तो अब लग जाते हैं अपने काम पे। तो कुछ काम ऐसे होते हैं जिसको हमें मंथली वीकली करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर ये सारे काम हम मंथली या वीकली कर लेना तो हमारे घर बहुत ज़्यादा नीट एंड क्लीन रहता है। ये कुछ ऐसी हैबिट्स हैं जिसे हमें हमेशा यूज़ करनी चाहिए। तो जी कब से सोचा था कि मुझे अपने कर्टन्स को अच्छे से वॉश करना है और बट टाइम नहीं हो पाता क्योंकि बच्चे साथ में हैं और बच्चों के साथ उतना काम नहीं हो पाता है। तो मैंने सोचा क्यों ना आज मैं इसको कर लेती हूँ। मैंने ना नाइट को ही सोच लिया था कि कल मैं सारे कर्टन्स वन रूम के एकदम क्लीन करूँगी, बाकी नेक्स्ट रूम अगले डे करूँगी। तो देखिए जितने भी यहाँ पे कर्टन्स थे मैंने सब के सबको निकाल लिया है। एंड हाँ, ये सारे रिंग वाले कर्टन है। तो बहुत लोग ये सोचते हैं कि हम वॉशिंग मशीन में रिंग वाले कर्टन्स को कैसे वॉश करें। इसके लिए भी मैंने एक वीडियो शेयर किया है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं जहाँ पे मैंने लिंक शेयर किया होगा। इससे क्या होता है ना कि अगर हम अपनी जो कर्टन्स को ऐसे ही वॉशिंग मशीन में रख देते हैं ना तो ये पूरे के पूरे जो इसके रिंग्स हैं ना वो टूट जाते हैं या खुल जाते हैं और जिससे ना ये सारे रिंग्स बर्बाद हो जाते हैं। बट अगर आप इस तरीके से अगर आप काम करें तो आपका जो कर्टन्स है उसका कोई भी रिंग नहीं टूटेगा, ना ही कोई खुलेगा। तो जब भी मुझे अपने कर्टन्स को वॉश करना होता है मैं हमेशा यही ट्रिक का यूज़ करती हूँ। तो मैंने लिया था एक थ्रेड, मतलब कोई भी तागा टाइप या कोई भी कपड़ा कट करके, और उसको देखिए मैंने सारे के सारे कर्टन्स को इस तरीके से टक कर लिया था। और इस तरीके से टक करने के बाद क्या होगा ना, जब भी हम इसको वॉशिंग मशीन में डालेंगे ये बिल्कुल भी नहीं खुलेगा और जिस वजह से एकदम एज it is ऐसे ही रहेगा, कोई भी इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये कुछ ऐसे काम हैं जिसको हमें मंथली करना ही पड़ता है और इससे अगर पर्दे हमारे क्लीन दिखे तो हमारा जो रूम होता है वो ऑटोमेटिक चमकने लग जाता है। तो मैं बहुत दिन से सोची थी बट इस बीच में ना काफ़ी ज़्यादा भगदड़ मच रखी थी, तो मैंने सोचा क्यों ना चलो आज ही ये काम निपटा लेती हूँ। और मैंने ना हर रूम का नहीं किया क्योंकि जब भी हमें कुछ काम करना होता है ना तो हमें एक कोने से स्टार्ट करना है। ये नहीं कि हम सोचते हैं कि आज ही हमारा काम हो जाए, तो ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि एक जो हाउस वाइफ है उसके साथ बच्चे भी हैं, फैमिली भी है, अपने हस्बैंड भी और ख़ुद भी अपनी केयर भी है, तो हमें सब कुछ सोच समझ के करना पड़ता है। तो एक दिन में हमारा सारा काम तो नहीं हो सकता, बट हम कोशिश करते हैं कि उस काम को किसी पार्ट्स में डिवाइड कर लें और डिवाइड करके हम पार्ट्स टू पार्ट्स में अगर काम करते हैं तो हमारे काम बहुत जल्दी और बहुत आसानी से हो जाता है और हमें खुद पता नहीं चलता कि हमारा कितना काम हो गया है। तो मैं हमेशा ऐसा ही करती हूँ, मैं कभी भी जल्दीबाजी में कोई काम नहीं करती, मैं हमेशा आराम से ही करती हूँ। तो देखिए मैंने सारे के सारे कर्टन्स को अपने टैग कर लिया और then उसके बाद देखिए मैंने इसको अच्छे से वॉशिंग मशीन में डाल दिया। यहाँ पे देखिए मेरा सारे के सारे कर्टन्स अब अच्छे से मशीन में क्लीन होना स्टार्ट हो चुके हैं। एक्चुअल में यही एक ट्रिक है जिससे आपके रिंग वाले जो पर्दे हैं बिल्कुल भी नहीं टूटेंगे और हमेशा एकदम वैसे ही रहेंगे, क्योंकि लगभग मुझे इन कर्टन्स को 4 या 5 साल हो चुके हैं और जो ये मेरे हमेशा ही न्यू दिखाई देते हैं। एक्चुअल में होता भी यही है ना कि हम किसी भी चीज़ की अगर मेंटेन करें तो वो हमेशा ठीक ठाक ही रहता है। और थोड़ी सी इसमें खुशबू आने के लिए मैंने इसमें कंफर्ट का यूज़ किया, क्योंकि पर्दों से अगर स्मेल आए ना तो बहुत अच्छा लगता है। और कभी-कभी तो क्या होता है ना कि मैं परफ्यूम का यूज़ भी कर लेती हूँ पर्दों में, ताकि रूम जो हमारा एकदम फ्रेश फ्रेश रहे। और अगर रूम फ्रेश है तो मन अपने आप फ्रेश रहता है, ये आप सभी लोगों को पता ही होगा। तो यहाँ पे देखिए अब मैं इनको कपड़े धोने के लिए छोड़ देती हूँ, तब तक जो और काम है वो मैं कर लेती हूँ। तो सबसे पहले देखिए कपड़े तो मैंने कर्टन्स जो थे वो मैंने निकाल लिए थे, बट जो इसका हैंग करने वाला ये डंडा है उसको मैंने अच्छे से क्लीन नहीं किया था। तो मैंने बोला पहले मैं इसको क्लीन कर लेती हूँ। और ये काफ़ी लंबा था और इसको ना क्लीन करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम भी हो रही थी। एंड मैंने एक सॉल्यूशन रेडी किया था, तो उस सॉल्यूशन को मैंने स्प्रे जो मेरा बॉटल है उसमें डाल दिया था और उसके बाद जाके मैं देखिए मैंने अपने फटाफट से इसको अच्छे से क्लीन कर लिया था। तो जो स्प्रे बॉटल है इसमें मैंने कुछ भी नहीं मिलाया, बस थोड़ा बहुत विनेगर और थोड़ा बहुत मैंने डिश सोप और थोड़ा सा नींबू ऐड कर रखा है। उसका सॉल्यूशन बना के मैंने इसमें इसको अच्छे से थोड़ा सा पानी मिला के रख लिया है। और ये सॉल्यूशन ना बहुत ज़्यादा यूज़फुल होता है और ये इतनी जल्दी क्लीनिंग करता है ना कि मैं आपको बता नहीं सकती। अगर आपको इंस्टेंट क्लीनिंग चाहिए ना, आप ये सॉल्यूशन का यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो मैंने गणेश जी बना रखे थे मैं उसको भी थोड़ा सा क्लीन कर लूँगी, क्योंकि क्या है ना कि धूल काफ़ी ज़्यादा हो रही है और स्पेशली आजकल यहाँ का जो वेदर है बहुत ज़्यादा हवा, तो हवा के साथ धूल भी साथ साथ ही आती है। तो डोर मैंने पूरा अच्छे से क्लीन कर लिया, क्योंकि डोर भी पीछे साइड से ना थोड़ा सा गंदा सा हो रहा था, तो मैंने उसको भी क्लीन कर लिया। Then इसके बाद जो स्विच बोर्ड थे ना, ये तो मत पूछिए आप, इसमें इतनी ज़्यादा धूल थी ना, अगर मैं आपको दिखाऊं तो जो मेरा जी कॉटन है पूरा का पूरा एकदम ब्लैक हो चुका था साइड से। तो यहाँ पे जो मैंने सारा का सारा जितना भी मेरे से हो सकता था मैं उतने करने की कोशिश करती हूँ ताकि मेरा रूम एकदम साफ़ रहे। बट फिर भी होता है कि कुछ कुछ चीज़ें छूट जाती हैं। दूसरी बात यह है कि ये एक गवर्नमेंट क्वार्टर है, इसमें क्या होता है कि हर चीज़ की फैसिलिटी हमें मिलती है, बट प्रॉपर हम अपने तरीके से नहीं कर सकते कि हमें कुछ और भी इसमें ऐड करना है, ये नहीं हो सकता। तो यहाँ पे देखिए कर्टन्स का सारा काम हो गया, मैंने सारे के सारे कर्टन्स के जो हैंडल्स होते हैं वो सारे के सारे अच्छे से क्लीन कर लिए। अब मुझे करना था फ़ैन को क्लीन। आजकल क्या होता है ना, समर का टाइम है तो हम सब फ़ैन यूज़ करते हैं और फ़ैन जब भी ज़्यादा यूज़ करते हैं ना, आपने गौर किया होगा हमेशा फ़ैन में ना धूल जम जाती है। और इसी धूल को मुझे करना था साफ़, क्योंकि जब से अभी मैं यहाँ आई थी मैंने अभी अपना जो फ़ैन था उसको भी अच्छे से क्लीन नहीं किया था, सिरोला जी ने एक बार किया था, then उसके बाद वो जॉइनिंग करने लग गए, तो फिर मेरा काम वैसे रुक गया। और होता है कि ये सब जो ऊपर का काम होता है ना, मीन्स जो हाइट वाला काम होता है वो जब लगभग वही करते हैं, बट मैंने सोचा क्यों ना आज मैं ही कर लेती हूँ, क्योंकि क्या होता है ना कि फ़ैन एक तो फर्स्ट रूम है, एंट्रेंस रूम है, और ये बात आपने सुनी होगी फर्स्ट इंप्रेशन नीचे लास्ट इंप्रेशन। अगर हमारा फर्स्ट में ही फ़ैन अगर धूल दिखाई दे तो फ़ैन काफ़ी ज़्यादा गंदा दिखाई देता है और इससे लगता है कि हाँ जब फ़ैन इतना गंदा हो तो रूम कैसा होगा। तो हमें वीकली तो हमेशा फ़ैन में ना अच्छे से झाड़ू लगाना चाहिए, साथ ही साथ कर्टन्स की सहायता से या कॉटन की सहायता से आप इसको अच्छे से क्लीन कर लीजिए। तो और पता दूसरी प्रॉब्लम क्या हुई थी, जब मेरे बच्चों का बर्थडे होता है ना तो मैं पूरी वॉल पे बैलून लगाती हूँ और कुछ कुछ ना जो डबल साइडेड टेप था वो वॉल पे लटके हुए थे, तो आज मुझे मौका मिला था उनको निकालने का, तो मैं उनको भी अच्छे से निकालने लग गई ताकि मेरा ये काम भी हो जाए। और इसको करने के बाद देखिए अभी जो मेरा <laughs> डाइनिंग टेबल है मुझे उसको अच्छे से सेट करना था, क्योंकि ये सेट करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। बच्चे टाइम टू टाइम यहाँ पे आते रहते हैं और बच्चे अगर यहाँ पे आ गए तो पूरा रूम फिर मैसी होने में टाइम नहीं लगता है। तो घर के कुछ ऐसे काम हैं जो हमें करने चाहिए, वीकली आप बोल सकते हैं या मंथली बोल सकते हैं। डाइनिंग टेबल तो शायद आपको हर डे साफ़ करना है, क्योंकि हम लोग यहाँ पे खाना खाते हैं या कुछ भी चीज़ करते हैं तो कुछ ना कुछ गिर जाता है, स्पेशली फिर धूल भी हो जाती है और जहाँ पे हम खाना खाएँ वहाँ धूल हो वो भी सही नहीं लगता। तो डाइनिंग टेबल तो मैं पर डे शायद दिन में भी और शाम को भी क्लीन करती हूँ, बट ये चीज़ें हैं कि जो फ़ैन हो गया, डोर हो गया, कर्टन्स हो गई, ये पर डे साफ़ नहीं हो सकता, ये आप मंथली ले लीजिए। जैसे क्या होता है कि हमारी बेडशीट, आप बेडशीट को भी मंथली अगर अच्छे से साफ़ करें या फिर आप वीकली या 2 वीकली में क्लीन करें तो वो भी अच्छी बात है, ताकि उससे क्या होता है ना कि हमारा जो बेड है वो एकदम साफ़ सुथरा रहता है। और स्पेशली बेड तो सोने वाली जगह है, वहाँ पर वो तो हमेशा साफ़ ही रहना चाहिए। तो घर के कुछ कुछ ऐसे काम होते हैं जो हमें कभी कभी करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो काम तो सारे हो चुके थे और जो ये ग्रीटिंग कार्ड दिखाई दे रहा है ये आदि ने बनाया था अपने पापा के लिए। तो इसके बाद देखिए जो मेरा बेड साइड टेबल है ना ये काफ़ी ज़्यादा मैसी हो रखा था। इसके अंदर ना कुछ सामान यूज़फुल थे और कुछ सामान एक्स्ट्रा थे जो मुझे फेंकने थे। तो जो एक्स्ट्रा सामान थे उसको मैं फेंकने के लिए रेडी थी और जो यूज़फुल है उनको मैं अच्छे से रख लूँगी। तो कुछ कुछ सामान तो ये थे कि जो हमने कभी यूज़ भी नहीं कर रखे वो भी थे, और कुछ सिरोला जी के सामान थे और उनका जो सामान होता है ना उनको तो हाथ नहीं लगाना पड़ता, वरना उन्हें बहुत ज़्यादा गुस्सा भी आ जाता है, क्योंकि उन्हें पता है कि मैंने वो सामान यहाँ पे रखा हुआ है, बट अगर मैं यहाँ से हटा के उसको कहीं और रख दूँ तो वो ढूंढते रह जाएंगे। तो इस वजह से ना मैं उनके सामानों में उतना हाथ नहीं लगाती हूँ, मैं बस अपना ही जितना क्लीनिंग होता है मैं वही कर लेती हूँ, बाकी जो उनका है वो अपने आप खुद कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए ड्रोन मैंने सारा साफ़ कर लिया और ये वाला है ना जो इसमें तो मत पूछिए, इसमें तो बहुत ज़्यादा भसड़ मची हुई थी। तो मैंने क्या किया था इसमें कि मेरे जो जितने भी कलर थे, जो थोड़ा बहुत मैं कलर्स का काम करती हूँ ना, वो सब मैंने इसमें रखे हुए थे। तो फिर मैंने अच्छे से ऑर्गेनाइज़ करा और पूरा का पूरा ड्रोन अच्छे से रख लिया था। तो अब लगा लेते हैं झाड़ू, क्योंकि ना फ़ैन से काफ़ी ज़्यादा ऊपर से धूल नीचे गिरी। एक्चुअल में क्या हुआ ना, झाड़ू पोछा सुबह हो चुका था, बट फिर भी मेरा दिमाग में अचानक से बात आई कि हम ये काम कर लेते हैं, तो इस वजह से थोड़ा सा रूम और ज़्यादा मैसी हो गया। तो मैंने सोचा कि अब ऐसा करते कि फटाफट से ऊपर ही ऊपर झाड़ू लगा लेते हैं, then उसके बाद पोछा लगा लूँ, क्योंकि वो सारा काम मेरा पहले हो चुका था, तभी मेरा रूम जो आपको नीट एंड क्लीन दिखाई दे रहा होगा। तो लगे हाथ देखिए यहाँ पे मैंने मॉप से पोछा भी लगा लिया है। मैं बैठ के ना बहुत कम, शायद मंथली में या 2 मंथ में एक बार पोछा लगाती हूँ, ज़्यादातर मैं मॉप से ही पोछा लगाती हूँ। तो जब तक मेरा ये पोछा लगता है तब तक आप देख सकते हैं मेरे सारे के सारे कपड़े हैं वो भी अच्छे से धुल चुके हैं। और अब मैं इनको डालती हूँ धूप में और उसके बाद जाके मैं जाऊँगी शावर लेने के लिए और घर के जो मेरे और काम है वो करूँगी। तो ये है कुछ ऐसी हैबिट है जो हमें हमेशा यूज़ करनी चाहिए अपनी लाइफ में। हमें हमेशा हर मंथली या हर वीकली इस टाइप के काम करने चाहिए जो बहुत ज़्यादा यूज़फुल और अपने आपके जो घर है उसको क्लीन करने में हेल्पफुल भी रहेगा। तो ये था मेरा आज का छोटा सा व्लॉग और इसमें मैंने आपको बताया कि कुछ हैबिटें ऐसी हैं जो हमें इसका यूज़ हमेशा करना चाहिए। अगर आपको पसंद आता है तो please like share and comment करिएगा। I hope कि आपको पसंद ज़रूर आएगा। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियो के साथ। Okay, bye bye, take care and bye.